पाठ तीस, अपठित गद्यांश Unseen Passage. अपठित से अभिप्राय है जो पहले पढ़ा न गया हो। अपठित प्रश्नों के उत्तर देते समय निम्नलिखित बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। क, दिए गए गद्यांश या पद्यांश को पहले ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए। ख, गद्यांश या पद्यांश से पूछे गए प्रश्नों को भली-भांति समझना चाहिए। तत्पश्चात उत्तर में दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करना चाहिए। ग, शीर्षक का चयन करते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि वह गद्यांश या पद्यांश के अनुरूप हो। अपठित गद्यांश के कुछ उदाहरण। एक, क्रोध का अर्थ गुस्सा अथवा कोप होता है। यह एक मनोविकार है। यह किसी अनुचित कार्य, अपकार आदि से उत्पन्न होता है और अन्य व्यक्ति को अपकार की प्रेरणा देता है। क्रोध शरीर पर एवं स्वास्थ्य पर भी प्रतिकूल प्रभाव डालता है। क्रोधी व्यक्ति प्रायः चिड़चिड़े स्वभाव वाले होते हैं। हम कह सकते हैं कि जहां क्रोध है वहां रोग, विकार अथवा अस्वास्थ्य है। दो, छब्बीस जनवरी 2001 को जब पूरा देश गणतंत्र दिवस मना रहा था, तभी प्रकृति ने गुजरात समेत पूरे देश को हिलाकर रख दिया। कच्छ और भुज के इलाके में ऐसा भीषण भूकंप उठा कि मानव के बनाए घर, नगर और बाजार सभी ढह गए। कितने ही गांवों का नामो निशान न रहा। लगभग तीस हजार लोग मारे गए। प्राकृतिक आपदा से बचाव के लिए प्रबंध के ठोस उपाय होने चाहिए। ऐसा दल बनाया जाए जो तुरंत घटनास्थल पर पहुंचकर स्थिति को संभाल ले और लोगों की सहायता करे। तीन, हमारे देश का नाम भारतवर्ष है। इसके उत्तर में हिमालय पर्वत है, दक्षिण में हिंद महासागर है, इसके पूर्व दिशा में बांग्लादेश है और पश्चिम में पाकिस्तान है। हमारे देश में समय-समय पर अनेक महापुरुषों ने जन्म लिया। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, कृष्ण, बुद्ध, गांधी, नेहरू आदि भारत माँ के ही सुपूत थे।
हम भारतीयों का यह कर्तव्य है कि हम लोग संगठित होकर इसकी एकता और अखंडता को बनाए रखने की कोशिश करें। चार, मानव का जन्म प्रकृति की गोद में हुआ है। प्रकृति के तत्व प्राणियों को चारों तरफ से घेरे हुए हैं। इसे ही पर्यावरण कहा जाता है। मिट्टी, वायु, वनस्पति, जल, पशु पक्षी, कीड़े मकोड़े आदि पर्यावरण के ही अंग हैं। आज पर्यावरण असंतुलित हो गया है। इसका मुख्य कारण है जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, उष्ण प्रदूषण। पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए मनुष्यों को अधिक से अधिक संख्या में वृक्ष लगाने चाहिए। पशु पक्षी भी पर्यावरण को संतुलित करने में सहायक होते हैं। पाँच, गंगा का न केवल भारतवर्ष में अपितु विश्व में महत्वपूर्ण स्थान है। यह नदी हिमालय के दो स्थानों से निकलती है। इसकी एक धारा भारत के उत्तराखंड में उत्तरकाशी जिले में गोमुख से उत्पन्न हुई भागीरथी कहलाई। दूसरी धारा चमोली जिले में अलकापुर में बर्फ पिघलने से निकली और अलकनंदा कहलाई। गंगा का जल स्वच्छ, ठंडा, प्यास बुझाने वाला और रोगनाशक होता है। इसमें कीड़े नहीं पड़ते। गंगा के पवित्र किनारे पर अनेक तीर्थ स्थान हैं। उसमें बद्रीनाथ, केदारनाथ, ऋषिकेश, हरिद्वार, गुड़मुक्तेश्वर, तीर्थराज प्रयाग, वाराणसी आदि प्रमुख हैं। अपठित पद्यांश की उदाहरण। छह, विचार लो कि मरते हो ना मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यूं मरो कि याद जो करें सभी। हुई ना यूं सुमृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, नहीं वही कि जो जिया न आपके लिए। यही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे।